आल राइट तो आज हम टेर डाउन करने वाले हैं ट्रेबिट के लेटेश्ट पोर्टेबल स्पीकर का ट्रेबिट एक्साउन प्लस टू तो इसके हम अल्रेडी एंबॉक्सिंग डिटेल में रिव्यू कर चुके हैं तो अगर आपने चेक आउट नहीं करा है तो उपर आइप एक 7 की रेटिंग के साथ आता है तो काफी हाडली ये पेस्टेड रहती है यहां पर तो ग्रिल मैडल की बनी भी है कई बार इसको निकालते हुए इसमें टैंड भी पड़ जाता है तो कंपनी ने उसके लिए यहां पर एक कट आउट दिया है जिससे आप इसको प्रॉपर कर दी है इसके बाद यह काफी अराम से निकल जाता है तो यहां पर इसके सभी कनेक्शन से इन सभी को निकाल लेते हैं तो दोनों स्पीकर कनेक्शन हम निकाल लेते हैं सबसे पहले यह है पहला स्पीकर और यह रहा दूसरा स्पीकर तो यह इसकी फ्रंट प्लेट जहां पर या किचे बाटम है नहीं किया गया है एक always स्रेटर होते स्ब्सक्राइब क्या क्याने के लिए यहां पर इसका बैटरी कनेक्शन तो इसके अंदर की तरफ की बैटरी दी गई है कि यह है इसकी battery as you can see यहाँ पर 7.3 volt की 2400 mh की battery दी गई है तो यह दो cell battery है तो एक base radiator इसका अंदर के part में है same उतना ही बड़ा जितना front part में है अब इसकी motherboard को मैं निकाल लेता हूं तो motherboard काफी आराम से निकल जाती है स्रिफ ऊपर की तरफ आपको उसको पूल करना है और यहाँ पर है इसका microphone connection यहाँ पर एक connection और है आयोस का तो यह राज का cabinet quality काफी सही है इसकी आप base radiator vent है यहाँ पर है इसके iOS अंदर की तरफ टोटली है पर पेस्ट के गए हैं और इसका जो microphone है वह यहाँ पर पिश्चेड है तो यह इसकी motherboard इसके सभी controls भी दिये गए है और प्रॉपर यहाँ पर camping के साथ यह आते हैं इस form के नीचे इसके बटन से हैं अब इसको फटाफट से close कर देते हैं और प्ले करके checkout कर लेते हैं तो सबसे पहले इसकी motherboard को मैं वापिस लगा देता हूं तो इसको completely close करने से बहले एक बर हम on कर लेते हैं तो अब इसका naked bass test देखना चाते हैं इसके speaker और bass radiator को vibrate होता देखना चाते हैं तो आप मुझे instagram और facebook पे follow कर सकते हो वहाँ पे हम सभी speakers का bass test and sound test upload करते रहते हैं अबशित आहले एक अब कर दो क्वानों झाल झाल